टी पॉइंट के सभी सांथियों का स्वागत करते हैं इस कारकरम में जिसका नाम है आओ बात करें हम बाते करते हैं ऐसे कलाकारों से, ऐसे काईकों से, ऐसे संगीत कारों से और भी जितने भी कलाके क्षितने हैं हम सबसे बात करते हैं क्योंकि हमारा ये मानना है, हमारा ये विश्वास है, कि बात करेंगे तो बात बनेगी, बातें ऐसी बनती हैं, एक दिन, एक युवा महुतसब था, यूथ फेस्टिबल था एक वोलेज में, सुभागया हुआ कि एक नाटक, जो हमारे क्षित्र के बहुत ही इन पर ख्याब, वो थी माने हुए नाटक का रंकर में, संजीव शाल साहब ने उसको डारेक्शन दी थी, मंच पे नाटक चल रहा था, मुक्ती धाम, मुक्ती धाम नाटक देखते देखते, मुझे जो उसमें कोरस सुनाई दे रहा था, जो पीछे जो गीत सुनाई दे रहे थे, जो उस ना लेकिन क्योंकि मैं भी जिग्यासू हूँ और थोड़ा बहुत संगीत को जानता हूं पोशिश करता हूं समझने कि मुझे ऐसा मैसूस हो रहा था कि ये रिकॉर्डिक रशी साथ ने कम की जो इस नाटक में पीछे जो गीत बज़ रहा है जैसे ही नाटक खतम हुआ नाटक खतम होते ही मैंने रंकर्मी निर्देशक संगील शाथ से बूचा कि मित्र ये रफी साथ की रिकॉर्डिंग आपको कहां से मिली उन्हेंने कहा रिकॉर्डिंग नहीं है ये लाइव काया गया और गाने वाले मेरे साथ करे वो जो उन्हेंने उनका परीचय करवाया वो थे हमारे प्रदीप रहेजा जी मैं हरान था और मैं बहुत शत्पति शत्पन पर विश्वास नहीं कर पा रहा था क्योंकि मुझे लगता था कि मैं रफी साब को बहुत अच्छी तरह से जानता हूं अच्छी तो वित्रो आजा आपको हम मिलवाते हैं उनी गायक से प्रदीप रहेजा जी तो यह है हमारे प्रदीप रहेजा जी आपका अशिक हैं एसे मानने वाले हैं महमद रफी साब को इतना प्यार करते हैं इतनी महंबत करते हैं उनकी गायकी से वो जानते हैं उनकी इबात की तरह से रफी साब आपको बांते हैं और जब गाते हैं तो ऐसा लगता है रखी साहब ही गा रहे हैं प्रदीश जी आपका बहुत-बहुत स्वाज़त करते हैं यह माजरा क्या हुआ पेले अमद्ध तो जी मैं रखी साहब नहीं हूँ क्योंकि यह मेरा सवागय है कि उनको सुन-सुनके मैंने ग पहाण जैसी बात हैं वो हिमाले परवत हैं और मेरा इक्रिमेटी मेरी उपात नहीं है कि मैंने गाना सिखा और लोग कह देते हैं रखी साहब लेकिन मैं उनकी बराबरी नहीं कर सकता तो यह मैंना सवागय संजू कि मिले आपके गाने का मोका मिला एचा लोग क्वमें देते हैं मेरे को तो मेरे को अछा दो है कि अगर लोग यह समझते हैं कि अंसे है आपकी तुछ भाज मिलती है उनको जो और bulunक तक जो पहुंचना चाता है उनके चीमतों तकром तो खुड़ा भOO पहुँ पाता, क्या आ जाए। ऐसा है जी, बच्छपन में हम गाउं मेरा मिला स्टेज पे अकसर खोड़ों को गाया करते हैं। तो जिस इंसलाल चलता रहा। तो फिर मैंने प्रफेसर बख्षी जी है, उनसे संगीत की शिक्षा ली। तो शिक्षा लेते-लेते आगे संगीत कारों से मिलते हुए। जो मेरे को स्टेज प्रेक दिया गया। जिस्टर राज उर्माजी, तुर्षियन पंग जी, जिस्टर मुराडी उर्माजी, यह सब लोग हैं जो में को स्टेज तक लेकर आए, उसके बार यह स्टेज का स्लसला जाए जाए जा पर्मात्मा से सिदा मिलने, जो अगर सुर्ख लग जाता है तो ऐसे लगता है जैसे पर्मात्मा से पृतार जोगी, संगीज से इंसान बोल जा सकता है, पर्मात्मा बोल जा सकता है, वो कहते हैं बंदगी काम नहीं करती, लेकिन गाह गाह के आप उस अपने पर्मात्मा को मना अगर परमात्मा आपके अंदर आगे तो आपको किसी चीज़ के आज सकता ही आपको गुलेशा जैसे हुए है नच के मनाने वाले जो नाच के जिनों ने पा दिया था है और गाके आपके आपके पाया जा सकता है जिसको लोग केते हैं बड़ा मिश्किल है पाना आपके तो इतना उंचा जब संगीत का स्थान है तो थोड़ा आजकल जैसे पैसे की दोड़े में लगे हैं कुछ गाने वाले और ठीक है कि जिन्दगी जीने के लिए पैसा जूरी होता है लेकिन पैसे के लिए जिन्दगी तो नहीं होती है ना सिर्फ पैसे के लिए जिन्दगी हम ताव पे लगा दें, ऐसा तो नहीं होता है, गुरुजन जो है, बड़े बड़े जो हमारे संगीत के हमारे हुए हैं, वो यह कहते हैं कि इससे जीवन बदलता है, क्या बदलता है वास्ता में जीवन बदलता है संगीत से जीवन बिलकुर पाई जैसे कि तके संखीत एक ऐसी कला है जिस या आप को सम्मधत करते हैं आपको क्या में हाधू को समी से जा मेरे को महबत मेड़ी इतनी मैं इतनी सोच नी सका हुआ है कि दौलत बहुत बड़ी चीज दौती है लेकिन महबद से बड़ी नहीं होती है यह भी बातर है इसमें कोई दोर आई निए दौलत जिंदगी की जरूर्ट है तो बच्वच से गाते गाते आप यह नहीं तक आ गये हैं अब ही आज कल आप क्या गा रहे हैं क्या आपको कैसे मौके मिल रहे हैं बैसा ही है जैसा मौके के मताबिक संगीत होता है उस वह गाते हैं बैसे ज्यादा फू कि आप सुनाना चाहिए मैं तो अपने दोस्तों को डेडिकेट करता हूं यह साओं को एहसान मेरे दिल पे तुम्हारा है दोस्तो एहसान मेरे दिल पे तुम्हारा है दोस्तो एहसान मेरे दिल पे तुम्हारा है दोस्तो यह दिल तुम्हारे क्यार का मारा है दोस्तो एहसान मेरे दिल पे तुम्हारा है दोस्तों ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है दोस्तों बनता है मेरा काम तुम्हारे ही काम से होता है मेरा नाम तुम्हारे ही नाम से तुम जैसे महरवां का सहारा है दोस्तों ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है दोस्तों दूब जाएंगे इसमें वो डूबने की बात करते हैं ऐसे साथी ऐसे कलाकार ऐसे गायक हमारे समाज को सकून देते हैं जबकि हम आपा धापी में हैं सब लोग लगे हुए हैं किसी भाग दोड में ऐसी दोड जिसका भी नंत नहीं होने वाल वैसे में कोई अगर कहता है मैं जाओंगा मैं तो सकून को पाऊंगा तो बहुत बड़ी बात है आज के दिन में किसी के पास संगीत है तो उसको किसी की ज़रूरत ही नहीं है तनहा आदमी पूरी दुनिया में मस रहते हैं तो यह थे मित्रों हमारे साथ आज हमारे साथी हमारे बहुत अच्छे गायक और आपको उनके एक गीत के साथ छोड़े जाराना हूं उनसे गुजारिश करता हूं यह एक दो लाइने या कुछ भी जोगी तो सुनाना चाहें अपनी संद का वो सुनाएं फिर मिलते रहेंगे आपको इस चैनल डीप मॉइट पर जिसमें आप कारकरम देर देख रहे हैं ऐरा थे प्यासी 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 ना बुजर जाएं तुम बाहों में आ जाओं तुम बाहों में आ जाओं या वक्त ठहर जाएं ये रात है प्यासे प्यासे कई रंग देखे तुम्हारे लवों में कहो तो कोई हम चुरा ले जरा शोख पर ले ये सादा सा जीवन जवानी को रंगी बना दे ये पलके उठाओ ये नजरे मिलाओ कर दुनिया सवर जाएं ये रात है प्यासे प्यासे कर दुम्हारे जड़े तुम्हारे येचे ये जड़े ये बना सवर लेग लेना देखे लेगा ठाओता ङुम्हारे लेगार सेवरे साड़ प्यासे